नमस्कार, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi में आपका स्वागत है। प्रस्तुत है दैनिक क्विज। पहला प्रश्न आपके समक्ष है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कानून के अनुसार आजीवन कारावास का अर्थ है अधिकतम चौदह वर्ष की अवधि के लिए कारावास। जब किसी व्यक्ति को किसी अपराध के लिए सजा सुनाई जाती है तो उपयुक्त सरकार किसी भी समय बिना किसी शर्त के या किसी भी शर्त पर जो सजायाफ्ता व्यक्ति को स्वीकार हो उसकी सजा के अमल को निलंबित कर सकती है और उस सजा के पूरे या किसी हिस्से को क्षमा कर सकती है। आपको ये बताना है कि उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है या है। केवल एक, केवल दो, दोनों, कि इनमें से कोई भी नहीं। आजीवन कारावास के संदर्भ में आपको ये ध्यान रखना है कि सुप्रीम कोर्ट के अनुसार आजीवन कारावास का अर्थ है दोषी के पूरे जीवन के लिए जेल की सजा। इसमें यह एक गलत धारणा है कि आजीवन कारावास की सजा काट रहे कैदी को चौदह वर्ष या बीस साल की कैद पूरे होने के बाद रिहा होने का एक अधिकार है, किंतु कैदी को ऐसा कोई अधिकार प्राप्त नहीं है। इसमें भी छूट के तहत सरकार उम्र कैद की सजा की अवधि को चौदह साल से कम की अवधि में नहीं कर सकती है। इसमें सीआरपीसी यानी दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा चार सौ बत्तीस भी महत्वपूर्ण है, जो विविध सजा निर्णयों को निलंबित आदि करने की शक्ति से संबंधित है। इस प्रावधान के अनुसार जब किसी व्यक्ति को किसी अपराध के लिए सजा सुनाई गई है तो उपयुक्त सरकार किसी भी समय बिना किसी शर्त के या किसी भी शर्त पर सजा सुनाए गए व्यक्ति की सजा के निष्पादन को निलंबित कर सकती है या सजा के पूरे या किसी हिस्से को क्षमा भी कर सकती है। इस रूप में चूंकि हमसे सही कथन की पहचान करने को कहा गया है तो हमारा जो पहला कथन है वह सही नहीं है। हालांकि दूसरा कथन हमारा सही है और इस रूप में हमारा सही उत्तर हो जाएगा बी, केवल दो। आज के द हिंदू में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है। दूसरा प्रश्न आपके समक्ष है, सूचना का अधिकार अधिनियम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है या है। इस अधिनियम के तहत प्रत्येक सार्वजनिक प्राधिकरण को नियमित अंतराल पर जनता के लिए स्वतः संज्ञान के आधार पर सूचनाओं के प्रकटीकरण का आदेश दिया गया है। यदि मांगी गई सूचना किसी व्यक्ति के जीवन या स्वतंत्रता से संबंधित है तो उसे चार सप्ताह के भीतर प्रदान किया जाएगा। यह अधिनियम सभी परिस्थितियों में खुफिया और सुरक्षा संगठनों पर लागू नहीं होगा। आपको ये बताना है कि इनमें से कौन से कथन सही हैं। केवल एक, केवल एक और दो, केवल दो और तीन, कि एक, दो और तीन। सूचना के अधिकार अधिनियम के संदर्भ में आप ये ध्यान रखेंगे कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक के तहत सूचना का अधिकार एक मौलिक अधिकार है। इस प्रकार सरकार ने 2005 में सूचना का अधिकार अधिनियम बनाया, जो इस मौलिक अधिकार का प्रयोग करने के संदर्भ में मशीनरी को प्रदान करता है। यह नागरिकों के सूचना के अधिकार के संबंध में नियम और प्रक्रियाओं को भी निर्धारित करता है। इस अधिनियम की धारा चार को आपको ध्यान रखना है, जो प्रत्येक सार्वजनिक प्राधिकरण के द्वारा सूचना के स्वप्रेरणा से प्रकटीकरण की आवश्यकता पर बल देता है। सामान्य तौर पर एक आवेदक को सूचना सार्वजनिक प्राधिकरण के द्वारा आवेदन प्राप्त होने के 30 दिनों के भीतर प्रदान की जानी होती है, किंतु यदि मांगी गई जानकारी किसी व्यक्ति के जीवन या स्वतंत्रता से संबंधित है तो उसे 48 घंटों के भीतर आपूर्ति की जाएगी। इसी प्रकार से आपको ये ध्यान देना है कि इस अधिनियम की धारा 24 का संबंध कुछ खुफिया और सुरक्षा संगठनों को आरटीआई कानून के दायरे से छूट देने से संबंधित है। हालांकि धारा 24(4 स्पष्ट रूप से कहती है कि यदि कोई कृत्य भ्रष्टाचार या मानवाधिकार उल्लंघन से संबंधित है तो संगठन अधिनियम के तहत छूट का दावा नहीं कर सकता है। इस रूप में आप ये देख सकते हैं कि इसमें पहला जो कथन है वह ही सही है, हालांकि दूसरा जो कथन है वह सही नहीं है और साथ ही तीसरा कथन भी हमारा सही नहीं है। और चूंकि हमसे केवल सही कथन पूछा गया है इसलिए हमारा सही उत्तर हो जाएगा ए, केवल एक। आज के द हिंदू में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है, क्योंकि ओडिशा में मानवाधिकार कार्यकर्ताओं ने आरोप लगाया है कि राज्य सरकार जनता को जानकारी देने से इनकार करने के लिए सूचना के अधिकार अधिनियम की धारा 24 का शरण ले रही है। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, कोंडापल्ली खिलौनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है यह है? ये खिलौने लकड़ी के बने होते हैं एवं तेलंगाना राज्य के कोंडापल्ली में बनाए जाते हैं। इसे भौगोलिक संकेतक टैग प्रदान किया गया है। आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा या से सही है यह है। केवल एक, केवल दो, दोनों कि इनमें से कोई भी नहीं। कोंडापल्ली खिलौनों के संदर्भ में आप ये ध्यान रखेंगे कि ये आंध्र प्रदेश के सांस्कृतिक प्रतीक हैं जो ऑनलाइन, थोक और खुदरा प्लेटफॉर्मों पर भारत और विदेशों में सबसे अधिक बिकने वाले हस्तशिल्पों में से एक माने जाते हैं। ये खिलौने एक विशेष प्रकार की लकड़ी जिसे तेल्ला पोनिकी के नाम से जाना जाता है, उससे बनते हैं, जो खिलौनों को एक अनूठा चरित्र प्रदान करती है। तेल्ला पोनिकी की लकड़ी मुलायम होती है और इस रूप में आसानी से खिलौनों के आकार में ढाली जा सकती है। आपको यह भी ध्यान देना है कि कोंडापल्ली खिलौनों को भौगोलिक संकेतक का दर्जा भी प्रदान किया गया है। इस रूप में आप ये देख सकते हैं कि इसमें जो पहला कथन है वह सही नहीं है, हालांकि दूसरा कथन हमारा सही है और चूंकि हमें सही कथन की पहचान करनी है इसलिए हमारा सही उत्तर हो जाएगा बी, केवल दो। आज के द हिंदू में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, एमिकस क्यूरे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एमिकस क्यूरी द्वारा दी गई जानकारी को स्वीकार करने का निर्णय न्यायालय के विवेक पर निर्भर करता है। एमिकस क्यूरी को सिविल और आपराधिक दोनों मामलों में नियुक्त किया जा सकता है। आपको ये बताना है कि इन कथनों में से कौन सा या से सही है या है। केवल एक, केवल दो, दोनों, कि इनमें से कोई भी नहीं। एमिकस क्यूरी के संदर्भ में आप ये ध्यान रखेंगे कि इसे शाब्दिक अर्थ के रूप में न्याय मित्र अथवा अदालत के मित्र के रूप में परिभाषित किया जाता है। वास्तव में यह एक ऐसा तटस्थ वकील होता है जिसे अदालत के द्वारा उन मामलों में सहायता के लिए नियुक्त किया जाता है जिनमें विशिष्ट विशेषज्ञता की आवश्यकता होती है। हालांकि एमिकस क्यूरी द्वारा दी गई जानकारी को स्वीकार करने का निर्णय न्यायालयों के विवेक पर ही निर्भर करता है। इसके संदर्भ में आप ये ध्यान रखेंगे कि एमिकस क्यूरी को सिविल मामलों के साथ ही आपराधिक मामलों और साथ ही ऐसे सार्वजनिक हित के मामलों के संदर्भ में भी नियुक्त किया जा सकता है जिसके संदर्भ में न्यायालय इसे नियुक्त करना आवश्यक समझता है। इस रूप में आप ये देख सकते हैं कि दोनों ही जो कथन है वह हमारे सही हैं और हमारा सही उत्तर हो जाएगा सी, दोनों। आज के द हिंदू में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है। अब हम 6 अगस्त 2022 के दैनिक क्विज में पूछे गए एक प्रश्न को देख लेते हैं जिसके उत्तर को आपको समझना है। क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से गलत है या है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना उन किसानों के लिए वैकल्पिक है जिन्होंने संस्थागत ऋण नहीं लिया है, जबकि बैंकों से संस्थागत ऋण लेने वाले सभी किसानों को इस योजना के तहत अनिवार्य रूप से शामिल किया गया है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत किसानों को उन फसलों के लिए एक समान अधिकतम एक दशमलव पाँच फीसदी प्रीमियम का भुगतान करना पड़ता है जिसकी वे किसी भी मौसम में खेती करते हैं। आपको ये बताना है कि इनमें से कौन से कथन गलत हैं। केवल एक, केवल दो, दोनों कि इनमें से कोई भी नहीं। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के संदर्भ में आप ये ध्यान देंगे कि यह केंद्र सरकार के द्वारा शुरू की गई एक फसल बीमा योजना है, जिसमें प्राकृतिक आपदाओं, कीटों और बीमारियों से होने वाली फसल से पहले और फसल के बाद के नुकसान को शामिल किया गया है। योजना के अनुसार सभी प्रकार की खरीफ फसलों के लिए किसानों के द्वारा केवल दो फीसदी, रबी फसलों के लिए डेढ़ फीसदी और वार्षिक प्रकार की वाणिज्यिक और बागवानी फसलों के लिए पांच फीसदी प्रीमियम के भुगतान को प्रावधानित किया गया है। आपको यह भी ध्यान रखना है कि यह योजना कभी कर्जदार किसानों के लिए अनिवार्य थी, लेकिन 2020 में केंद्र ने इसे सभी किसानों के लिए वैकल्पिक बनाने के लिए इसमें बदलाव किया है, यानी अब ये योजना सभी किसानों के लिए वैकल्पिक बना दी गई है। इस रूप में आप देख सकते हैं कि दोनों जो कथन हैं वह गलत हैं और हमारा सही उत्तर हो जाएगा सी, दोनों। अब हम UPSC के द्वारा 2022 में पूछे गए प्रश्न को देख लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संयुक्त राष्ट्र महासभा गैर सदस्य राज्यों को प्रेक्षक स्थिति प्रदान कर सकती है। अंतर सरकारी संगठन संयुक्त राष्ट्र महासभा में प्रेक्षक स्थिति पाने का प्रयास कर सकते हैं कि संयुक्त राष्ट्र महासभा में स्थायी प्रेक्षक संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में मिशन बनाए रख सकते हैं। आपको ये बताना है कि इन कथनों में से कौन से सही हैं। केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन, कि एक, दो और तीन। संयुक्त राष्ट्र महासभा के संदर्भ में आप ये ध्यान देंगे कि संयुक्त राष्ट्र के गैर सदस्य राज्य जो एक या अधिक विशिष्ट एजेंसियों के सदस्य हैं, स्थायी पर्यवेक्षक के दर्जे के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसमें संयुक्त राष्ट्र महासभा गैर सदस्य राज्यों, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों और अन्य संस्थाओं को स्थायी पर्यवेक्षक का दर्जा प्रदान कर सकती है। एक स्थायी पर्यवेक्षक का दर्जा विशुद्ध रूप से अभ्यास पर आधारित होता है और संयुक्त राष्ट्र चार्टर में इसके लिए प्रावधान नहीं किया गया है। इस प्रणाली की शुरुआत वर्ष 1946 में हुई, जब महासचिव ने संयुक्त राष्ट्र में एक स्थायी पर्यवेक्षक के रूप में स्विस सरकार के पद को स्वीकार किया। धीरे-धीरे कुछ राज्यों के द्वारा पर्यवेक्षक के दर्जे को प्राप्त करने के लिए प्रावधान किया गया, जो बाद में संयुक्त राष्ट्र के सदस्य बने। इनमें ऑस्ट्रिया, फिनलैंड, इटली, जापान आदि शामिल थे और 2002 में स्विट्जरलैंड भी इसका सदस्य बना।
स्थायी पर्यवेक्षकों के पास अधिकांश बैठकों और प्रासंगिक दस्तावेजों तक निःशुल्क पहुंच होती है। कई क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठन भी महासभा के कार्य और वार्षिक सत्रों में पर्यवेक्षक हैं। इसके अलावा स्थायी पर्यवेक्षक संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में महासभा के सत्रों और कार्यों में भाग ले सकते हैं और मिशनों को जारी रख सकते हैं। इस रूप में तीनों के तीनों जो कथन हैं वह सही हैं और हमारा सही उत्तर हो जाएगा डी, एक, दो और तीन। अब हम बात कर लेते हैं Fact of the Day यानी आज के तथ्य की, जिसमें हम बात करेंगे ताइवान की साही की रणनीति पर, जो आज के इंडियन एक्सप्रेस अखबार में प्रकाशित हुआ है। हाल ही में चीन ने अमेरिकी हाउस स्पीकर नैन्सी पेलोसी की ताइवान यात्रा के जवाब में ताइवान के पास आक्रामक और अभूतपूर्व प्रकार का सैन्य अभ्यास शुरू किया, जिसे बीजिंग अपने क्षेत्र के हिस्से के रूप में दावा करता है। ताइवान का इस संदर्भ में कहना है कि वह भी युद्ध की मांग किए बिना युद्ध की तैयारी को कर रहा है। इस संदर्भ में ही हमें चीन से लड़ने के लिए ताइवान के साही सिद्धांत को समझना महत्वपूर्ण है। साही सिद्धांत, जिसे 2008 में यूएस नेवल वॉर कॉलेज के शोध प्रोफेसर विलियम मरे के द्वारा प्रस्तावित किया गया था, वस्तुतः एक असममित युद्ध की रणनीति है जो कमजोर राज्य की सुरक्षा को मजबूत करने के लिए दुश्मन की कमजोरियों का फायदा उठाने पर केंद्रित है। यह मुख्य रूप से तीन रक्षात्मक परतों की बात करता है, जिसमें बाह्य परत सुरक्षा जानकारी और टोह लेने की शक्तियों पर आधारित है, ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि ताइवान रक्षा बल पूरी तरीके से तैयार हैं। इसके बाद अमेरिका आदि के द्वारा प्रदान किए गए परिष्कृत विमानों से हवाई सहायता के साथ समुद्र में गोरिल्ला युद्ध की योजनाएं शामिल की जाती हैं और इसमें अंतरतम परत ताइवान द्वीप के भूगोल और जनसांख्यिकी पर निर्भर करती है। इस सिद्धांत का अंतिम उद्देश्य एक हवाई हमले से अपना बचाव भी सुनिश्चित करना है, ताकि चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी यानी पीएलए के आक्रमण को सफलतापूर्वक रोका जा सके। आपको ये ध्यान देना होगा और यह समझना होगा कि जिस प्रकार से ताइवान और चीन के मध्य विवाद देखा जा रहा है, उस पृष्ठभूमि में यह रणनीति महत्वपूर्ण हो जाती है। हमें ध्यान रखना होगा कि किस प्रकार से चीन को ताइवान पर भारी सैन्य श्रेष्ठता प्राप्त है। चीन ने ताइवान को निशाना बनाने के लिए कहीं अधिक सटीक हथियार प्रणालियां विकसित की हैं और चीन मुख्य भूमि के साथ ताइवान को फिर से जोड़ने के लिए भी काफी मुखर रहा है। इसके लिए वह सीमित युद्ध की रणनीति अपना सकता है, जिससे बचने के लिए ताइवान द्वारा इस प्रकार की रणनीति को अपनाया गया है।
अब तो ये भविष्य में देखने वाली बात होगी कि दोनों के बीच का विवाद किस प्रकार के निर्णय को सामने लाता है। BYJU'S Exam Prep के आज के अंक में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।